तो guys I am Ranjeet Patel, आप देख रहे हैं टेक्निकल यूट्यूब चैनल में आपका वेलकम है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ On Page SEO के मेन फैक्टर, जो बेसिक इंपॉर्टेंट फैक्टर है उसको आपको कैसे यूज करना, उसका कैसे टॉपिक रहेगा, मैं आपको इस वीडियो में पूरा एक्सप्लेन करके बताने वाला हूँ। डायग्राम के थ्रू आपको पूरा एक्सप्लेन करके दिखाऊंगा, जिससे आपको अच्छे से इस डाउट है जो क्लियर हो जाएगा और आप On Page SEO का वर्किंग स्टार्ट कर सकते हैं अपने वेब पेज पे एंड website पे, और आप एंड On Page SEO आसानी से कर सकते हैं। मैं आपको इस वीडियो में पूरा बेसिक पॉइंट, जो On Page SEO के बेसिक पॉइंट रहते हैं, बेसिक फैक्टर रहते हैं, मैं आपको इस वीडियो में पूरा क्लियर कर दूंगा। हर एक पॉइंट के बारे में आपको डिस्कशन करके दिखाऊंगा। ओके गाइस, मैं blogger, WordPress and digital marketing से रिलेटेड आपके लिए रिसर्च करके न्यू न्यू कंटेंट लेके आता रहता हूँ। इसलिए जो रेड कलर की सब्सक्राइब बटन है उसे दबाएं, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगी। ओके गाइस, करते हैं वीडियो।
रेड कलर की सब्सक्राइब बटन को दबाएं, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पर क्लिक करें, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगी।
गाइस, आपका जो मेन बेसिक फैक्टर है On Page SEO के, मैं आपको इसमें एक्सप्लेन करने वाला हूँ इस वीडियो में पूरा। कीवर्ड, कीवर्ड मैं यहाँ पर कीवर्ड के बारे में बात कर रहा हूँ, जहाँ से आपने कीवर्ड फाइंड किया किसी seo टूल्स की हेल्प से, एचरेफ से या एनी अदर टूल से आपने कीवर्ड को फाइंड किया। फाइंड करने के बाद क्या हुआ, आपका कीवर्ड रहता है, कीवर्ड के टू टाइप्स रहते हैं। मैं यहाँ पर long tail and short tail keyword की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ primary keyword and main keyword and secondary keyword. जो सेकेंड कीवर्ड रहता है, प्राइमरी कीवर्ड क्या होता है, मेन कीवर्ड क्या होता है। प्राइमरी कीवर्ड जो रहता है, जो आपने मेन फाइंड किया है, मेन कीवर्ड, जब आप कीवर्ड को फाइंड करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपको कीवर्ड मिलता है। आप किसी भी एक कीवर्ड को ले लेते हैं और वो रहता है मेन कीवर्ड। और सेकेंडरी कीवर्ड क्या होता है, जो सब कीवर्ड रहते हैं उसके मेन कीवर्ड के सब कीवर्ड रहते हैं, उससे रिलेटेड कीवर्ड रहते हैं, उसको सब कीवर्ड या सेकेंड कीवर्ड कहते हैं। मेन कीवर्ड का आपको कैसे यूज़ करना है एंड सेकेंड कीवर्ड को आपको कैसे यूज़ करना है, वीडियो को कंटिन्यू देखते रहें। Okay guys, some on page SEO के मेन फैक्टर कहा जाए तो बेसिक फैक्टर मैं आपको इस वीडियो में पूरा क्लियर कर दूंगा। टाइटल, आपको जो टाइटल है उसमें कीवर्ड कितना प्लेस करना चाहिए, कहाँ पर आपको कीवर्ड को प्लेस करना चाहिए, क्योंकि सबसे बड़ा प्रॉब्लम रहता है आपका टाइटल आपका यूनिक क्रिएट होना चाहिए, seo टाइटल क्रिएट होना चाहिए। seo ऑप्टिमाइजेशन टाइटल क्रिएट होगा तो आपकी website अच्छी खासी बूस्ट करेगी। ओके गाइस, आ जाता है पॉइंट आता है सबसे बड़ा टाइटल। टाइटल को अपनी website या, या पोस्ट क्रिएट करते हैं तो पोस्ट के लिए आपको टाइटल कैसा रखना चाहिए जिससे आपकी website अच्छी रैंक हो सके, बूस्ट हो सके। ओके गाइस, ये हो गया आपका टाइटल टैग, पेज टैग।
एग्जाम्पल के थ्रू सपोज आपकी ये पूरा टाइटल है, ये आपका पूरा टाइटल है। आपको कीवर्ड जो आपका मेन कीवर्ड है आपको कहाँ पर प्लेस करना है, आपको मेन कीवर्ड हमेशा फर्स्ट पे ही प्लेस करना है। जैसे आप किसी को भी ले लेंगे, कोई भी आप कीवर्ड फाइंड करेंगे तो आप क्या करेंगे, जब भी आप गूगल पे सर्च करोगे तो जो भी वेबसाइट रैंक मिलेगी उसमें क्या रहता है, मेन कीवर्ड। मेन कीवर्ड हमेशा फर्स्ट पे ही लिखा जाता है, स्टार्टिंग पॉइंट कहा जाए तो स्टार्टिंग पॉइंट में ही primary keyword and main keyword लिखा जाता है। इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कि जब भी आप टाइटल क्रिएट करें तो मेन कीवर्ड है जो आपका, उसको फर्स्ट में एज अ फर्स्ट में जूम करें, जो आपकी पोस्ट से रिलेटेड है उसको आपको फर्स्ट में डालना चाहिए। उसके बाद उसके सब हेडिंग, सब कीवर्ड या उससे रिलेटेड आप कुछ टाइटल लिख सकते हैं, जिससे आपको यूज़र जो भी आए यूज़र उस पर क्लिक करे। और आपको जो भी टाइटल क्रिएट करना है यूज़र, यूज़र जैसे ही उस आपके टाइटल को देखे उस पर क्लिक करे। यूज़र फ्रेंडली टाइटल भी आप क्रिएट कर सकते हैं इससे रिलेटेड, एंड टाइटल टैग भी पेज भी क्रिएट कर सकते हैं, टाइटल टैग भी क्रिएट कर सकते हैं। ओके गाइस, ये हो गया आपका टाइटल टैग। आपको मेन कीवर्ड प्लेस करना है, हमेशा टाइटल टैग पर आपको मेन कीवर्ड ही प्लेस करना है। ओके गाइस, बात आती है Description. अब आ जाता है Description. Description पे क्या लिखना है, Description पे आप मेन टैग को भी रखेंगे, मेन टाइटल को भी रखेंगे, एंड मेन जो आपका कीवर्ड है आपको उसको भी प्लेस करना है, एंड uh, उसके बारे में आपको 15 से 100 वर्ड या 200 वर्ड का आपको Description लिखना है और उस कीवर्ड को प्लेस करना है। एंड इनसाइड एंड आउटसाइड आप उसको प्लेस कर सकते हैं आसानी से। और Description हमेशा आपको इनेबल करना चाहिए। अगर आप ब्लॉगर पे वर्क करते हैं तो आपको Description पे हमेशा अपनी वेबसाइट के बारे में कुछ ना कुछ Description देना चाहिए, या 50 वर्ड्स या 100 वर्ड्स का आपको लिखना चाहिए। ओके गाइस, ये था Description. अब आ जाता है H, H one tags. H one tags क्या होता है? एच वन टैग्स जैसे अपन कुछ पोस्ट लिखते हैं तो उसमें कुछ हेडिंग देते हैं, कुछ अपन बोल्ड करते हैं उसको हेडिंग देते हैं, heading, large heading, sub heading आप देते हैं तो उसको एच वन, एच वन हम हमेशा क्या करता है, रैंकिंग एल्गोरिथम फैक्टर के अनुसार उसको क्या करता है कि एच वन टैग है जो एच वन ऐसा अफेक्ट करता है आपका मेन कीवर्ड। जो भी आपका मेन कीवर्ड रहेगा आप उसी को हाई हाईलाइट करोगे। जैसे आपका मेन कीवर्ड हो गया कुछ भी, तो आपको क्या करना है, एच वन पे ही डालना है। सब हेडिंग बना सकते हैं, हेडिंग क्रिएट कर सकते हैं, एंड आप कुछ भी कर सकते हैं एच वन पे। एच वन पे हमेशा आपको ये ही रखना है, प्राइमरी कीवर्ड को ही डालना है एंड राइट करना है, जिससे आपकी वेबसाइट उससे थोड़ा बहुत इफेक्टेड रहेगी। जो क्रॉलर आएगा, क्रॉलर अगर आपकी वेबसाइट में आएगा तो उसको जब भी वो रीड करेगा तो जैसे एच वन दिखेगा तो वो अज्यूम कर लेगा कि आपका ये हेडिंग है, हेडिंग है या आपका मेन कीवर्ड है। इस कीवर्ड के अनुसार आपकी वेबसाइट में पूरा एक्सप्लेन है, पूरा कंटेंट है आपकी पोस्ट पर, इससे वो अज्यूम करता है। इसीलिए आपको हेडिंग है जो एच वन है हमेशा यूनिक एंड मेन कीवर्ड ही प्लेस करना चाहिए। ओके गाइस, हेडिंग, हेडिंग भी एक अच्छा पॉइंट ऑफ व्यू है। इस, इससे आप अच्छा खासा रैंकिंग में इफेक्ट तो नहीं पड़ता, क्योंकि थोड़ा बहुत क्रॉलर को रीड करने में आसानी होती है, तो आपकी वेबसाइट बूस्ट करती है और क्रॉलर अच्छा वर्किंग करता है। Okay guys, formatting, formatting text, formatting text क्या होता है, जैसे आप किसी भी टेक्स्ट को जब भी आप कंटेंट या कुछ आर्टिकल डालते हैं तो उसको अटैलिक, बोल्ड कुछ भी कर देते हैं, तो वो क्या करता है, फॉर्मेटिंग टेक्स्ट में चला जाता है। फॉर्मेटिंग टेक्स्ट में वो अज्यूम कर लेता है कि ये फॉर्मेटिंग टेक्स्ट है। आप कुछ भी italic, bold and other other font generated रहते हैं तो आप उसको डालते हैं तो उसको लगता है कि ये मतलब फॉन्ट है जो टेक्स्ट। जब Description देते हैं तो थोड़ा सा Description का आप उसका अटैलिक एंड बोल्ड कुछ भी कर सकते हैं, तो वो उसको क्या करता है, अज्यूम करता है। क्रॉलर आता है जो उसको अज्यूम करता है फॉर्मेटिंग टेक्स्ट है ये, कुछ मतलब बोल्ड करना, कुछ भी चेंजेस करना, तो वो अज्यूम कर लेता है फॉर्मेटिंग टेक्स्ट। ये आपका फॉर्मेटिंग टेक्स्ट है। ओके गाइस, अब आता है आउटगोइंग लिंक्स। आउटगोइंग लिंक्स क्या होता है, मैं आपको इसमें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके दिखाऊंगा, जिससे आप आसानी से समझ सकते हैं और आउटगोइंग लिंक्स का आपको पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। ओके गाइस, जैसे आपकी एक सपोज आपकी एक वेबसाइट है, आपकी वेबसाइट का एक पोस्ट है, एक पेज है। ओके गाइस, और एक आपकी आप ही की वेबसाइट है और आपका सेकंड पेज है। ओके गाइस, यहाँ पर आपका फर्स्ट पेज हो गया ये एंड सेकंड पेज हो गया ये आपका। आपका first page and second page जब तक लिंकिंग नहीं रहेंगे, लिंक नहीं रहेंगे, तो उसको क्या पता रहेगा कि ये आपका सेकंड पेज है या फर्स्ट पेज है। तो आपका जो रहता है आउट आउट गोइंग लिंक, आपको हमेशा क्या स्टेटस, मैं आपको एग्जांपल के थ्रू बता रहा हूँ। ये लव स्टेटस का पेज हो गया, ये सैड स्टेटस का पेज हो गया। ओके गाइस, इसका इंटरलिंकिंग कैसे करना है, ये आपका पूरा क्या हो गया, लव क्यूट्स का पेज हो गया। आप पूरा कंटेंट डालेंगे, सब कुछ डालेंगे एंड जब आप बीच पे या कहीं पर भी इस पेज की लिंक आप इस पेज पर दे देंगे, स्टेटस की लिंक जब आप लव स्टेटस पे कनेक्ट कर लेंगे तो वहाँ पर क्या हो जाती है, आउटगोइंग लिंक कनेक्ट हो जाती है, आपकी एक दूसरी पेज से लिंक क्रिएट हो जाती है। इसीलिए ये पॉइंट आ जाता है बैकलिंक के ऊपर, क्योंकि अगर आपकी वेबसाइट का ये पेज है और आपकी वेबसाइट का इस पेज की लिंक अच्छी high domain name authority page से लिंक हो जाती है, यहाँ पर high domain name authority website के पेज से लिंक हो जाती है, तो आपको जो अच्छा रिस्पॉन्स मिलने लगता है जब जिस जब आपकी वेबसाइट इस वेबसाइट का पेज है जो बूस्ट करता है, जैसे रैंक करता है, तो उसके साथ साथ जो क्रॉलर रहता है क्या करता है, इस पेज को भी बूस्ट करना स्टार्ट कर देता है, क्योंकि इससे रिलेटेड लिंक है जो इस पर होगा, डेटा होगा, तो इसलिए वो इस पेज को भी बूस्ट करना स्टार्ट कर देता है। इसलिए कहते हैं बैकलिंक ही एक पॉइंटर व्यू है अच्छा जो रैंकिंग का है। और जैसे ही आपका एक पेज रैंक होगा तो आपका जो भी आउटगोइंग लिंक होगी अदर अदर पेजों में, तो वो पेज भी आपका गूगल पे रैंक होना स्टार्ट कर देगा, क्योंकि आपका जो भी पेज रहेगा यहाँ पर मल्टीपल पेजेस रहेंगे, एक दूसरे से कनेक्ट रहेंगे, आउटगोइंग लिंक होंगे। आपकी एक पेज से यहाँ लिंक होगा, एक पेज से यहाँ, एक पेज यहाँ, एक पेज यहाँ, एक पेज यहाँ, मतलब आउटगोइंग लिंक होगी। तो हर एक पेज से लिंक जैसे जैसे कनेक्ट होते जाएगी वैसे वैसे उसका डेटा कलेक्ट हो जाता होता जाएगा और रैंक होने पर अच्छा खासा फीडबैक मिलेगा आपको। रैंकिंग एल्गोरिथम फास्टली इस पेजों पे वर्क करना स्टार्ट कर देगी, तो आपका अच्छा खासा ग्रोथ होगी गूगल पे। ये होता आउटगोइंग लिंक, एक दूसरे पेज से कनेक्ट रहना, उसी वेबसाइट उसी डोमेन नेम से रिलेटेड एक दूसरे से कनेक्ट रहना। और अगर अदर वेबसाइट के वेब पेज पर जाते हैं तो उसको क्या बैकलिंक कहना, बैकलिंक क्रिएट हो गई। ओके गाइस, ये हो गया बैकलिंक। अब ये आपका पूरा डाउट क्लियर हो गया होगा कि आउटगोइंग लिंक्स का आपको पूरा समझ में आ गया होगा, पूरा आपको अंडरस्टैंडिंग कंप्लीट हो गई होगी। एंड uh, ये हो गया URL, domain name, sub domain name, folder name. जब आप कोई यूआरएल क्रिएट करते हैं तो आपको क्या करना है, यूआरएल परमा लिंक में जाके कस्टम करके unique and user user attractive आपको यूआरएल क्रिएट करना है, क्योंकि जो भी यूआरएल आपका अच्छा रहेगा, यू कहा जाए तो आर्टिकल एंड मेन कीवर्ड रहेगा आपका यूआरएल पे, मेन कीवर्ड ही आपको यूआरएल पे डालना है, जैसे domain name, sub domain name and name, folder name, आप कुछ भी डाल सकते हैं। तो आपको हमेशा यूआरएल पे मेन कीवर्ड ही फाइंड करके डालना है, मेन कीवर्ड या पोस्ट से रिलेटेड आप कीवर्ड यूआरएल पे डाल सकते हैं। ओके गाइस, ये हो गया आपका outgoing and URL domain name. अब मैं बताता हूँ A L T tags. A L T tags को आपको पूरा एक्सप्लेन करके एक वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि ये इमेज ऑप्टिमाइजेशन से रिलेटेड है कि इमेज पे ए एल टी टैग्स का कैसे वर्किंग रहता है। रिलेटेड पूरी एक वीडियो बनाऊंगा जिससे आपको पूरा ए एल टी टैग्स का पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा और इमेज ऑप्टिमाइजेशन seo कैसे कंप्लीट करना उसकी वीडियो मैं आपको बनाऊंगा, जिससे आपको पूरा ए एल टी टैग का पूरा seo का पार्ट जो टैग है वो आपका मेन फैक्टर क्लियर हो जाएगा। अब आ जाता है कंटेंट। कंटेंट भी क्या है, इसके ऊपर भी डेडिकेटेड एक वीडियो लेके आऊँगा, क्योंकि कंटेंट की वीडियो काफ़ी बड़ी होगी, क्योंकि आपका मेन, अगर आप ब्लॉगिंग की दुनिया पे एंटर करते हो तो king is the content, content he king है। जैसा आपकी वेबसाइट में कंटेंट रहेगा, कॉपीराइट कंटेंट रहेगा या यूनिक कंटेंट रहेगा, वैसे ही आपकी वेबसाइट में इफेक्ट पड़ेगा, इफेक्ट पड़ेगा या वेबसाइट की आपकी ग्रोथ होगी। इसीलिए कहते हैं content is a king. Okay guys, मैं इसमें आपके लिए वीडियो स्टेप बाय स्टेप लेके आता रहूँगा, इसलिए जो रेड कलर की सब्सक्राइब बटन है उसे दबाएं, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगी। और मेरे को मोटिवेट करने के लिए एक लाइक तो ज़रूर करके जाएं। ओके गाइस, वीडियो को लास्ट से देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।